हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रीना और kitchen Handi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ मशरूम और कॉर्न की सब्ज़ी जो बहुत ही स्वादिष्ट है। जो लोगों को मशरूम पसंद नहीं है ना, उनकी भी ये सब्ज़ी होने वाली है फेवरेट। तो चलिए देखते हैं इस रेसिपी को हमें कैसे बनाना है। तो मैंने 200 ग्राम mushrooms लिए हैं। ये बटन वाले मशरूम है, यानी छोटे वाले mushrooms है जिसको मैंने अच्छे से धो लिया है। तो चलिए एक पैन में ना हम पानी को बॉईल कर लेते हैं। तो दो कप मैंने पानी लिया है, जिसे जब ये गर्म हो गया ना तो मैंने इसमें अपने mushrooms को डाल दिया है। इसे हमें दो से तीन मिनट बॉईल होने देना है, ज़्यादा इसे बॉईल नहीं करना है। तो चलिए इसको बॉईल होते हुए हो गए हैं तीन मिनट। तो गैस का फ्लेम हम कर लेते हैं बंद और mushrooms को पानी में से निकाल देते हैं। ज़्यादा देर तक इसको पानी में नहीं रखेंगे। तो हमने mushrooms को निकाल लिया है। आप चाहे तो बड़े मशरूम का भी यूज़ कर सकते हैं। एक हमने तवा लिया है, इस पे डाल देंगे एक बड़ा चम्मच बेसन, चने का बेसन है। इसको हमें लो फ्लेम पे भीनी भीनी खुशबू आने तक पका लेना है। तो चलिए ये पक गए और इनको हम गैस बंद करके साइड में रख देते हैं। एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच हमने तेल लिया है और इसमें डाल देंगे दो सूखी लाल मिर्च, एक छोटा चम्मच जीरा हमने डाला है, इसमें दालचीनी डाल दिए हैं, दो छोटी वाली इलायची को क्रश करके डाला है और इन्हें हमें हल्का सा कुछ सेकंड्स के लिए पका लेना है। अब हम इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज। जब तक प्याज पक रहे हैं ना तब तक चाहिए टमाटर हम इसकी प्यूरी बना लेते हैं। तो दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं और इसमें डाल देंगे दो हरी मिर्चें और इसको पीस लेंगे। तो ये हमारी टमाटो प्यूरी होगी तैयार। तो चलिए प्याज देख लेते हैं। आप देख सकते हैं प्याज का जो कलर है ना वो चेंज हो चुका है, गोल्डन ब्राउन हो चुका है। इसमें डाल देंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे एक मिनट हम भून लेंगे ताकि इसका जो कच्चा फ्लेवर है ना वो निकल जाए। तो चलिए अब हम अपने गैस का फ्लेम कर लेते हैं बिल्कुल लो और लो फ्लेम पे हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा छोटा चम्मच हमने इसमें जीरा पाउडर डाला है और लो फ्लेम पे हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है। गैस का फ्लेम लो रखिएगा, नहीं तो सारे मसाले हैं वो जल जाएंगे और टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो चलिए अब हम इसमें डाल देते हैं अपना भुना हुआ बेसन। ये इस रेसिपी की ये मेन इंग्रेडिएंट्स है ताकि हमारी जो ग्रेवी है ना इस बेसन से बहुत ही बढ़िया बनने वाली है। थिक ग्रेवी जो हम मार्केट में खाते हैं ना बिल्कुल वैसी बनेगी। अब हम इसमें डाल देते हैं जो हमने टमाटर का पेस्ट बनाया ना वो हम इसमें डाल के अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा टमाटर का पेस्ट मेरे मिक्सर के जार में बचा था तो थोड़ा सा मैंने उसमें पानी डाल के इसमें डाल दिया है। तो चलिए इसे हम कर लेते हैं बढ़िया सा मिक्स और इसे हमें तब तक पकाना जब तक इसके साइड से ना ऑयल ना रिलीज़ होने लगे। तो दो से तीन मिनट इसे हम ढक करके लो फ्लेम पे पकाएंगे। तो आप देख सकते हैं साइड से जो है इसमें से ऑयल रिलीज़ होना शुरू हो गया है। तो चलिए इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसको आप देख सकते हैं मसालों की वजह से इसका जो कलर है ना वो बहुत बढ़िया आया है। अब हम इसमें डाल देंगे आधा कप पानी और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यदि फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए ना तो लाइक करिएगा, चैनल को कर दीजिएगा Subscribe. तो इसको हमने अच्छे से कर लिया है मिक्स।
तो चलिए इसमें अब डाल देते हैं। हम मैंने ये आधा कप जो स्वीट कॉर्न्स आते हैं ना, उसको मैंने बॉईल कर लिया था, यानी उबाल लिया था इसे, या आप चाहें तो फ्रोज़न वाले sweetcorn का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें हमने कर लिया है बढ़िया सा इसको भी मिक्स, और आप देख सकते हैं इसकी ग्रेवी बहुत ही बढ़िया लग रही है। अब इसमें हम मिला देते हैं स्वाद अनुसार नमक। आप जैसा नमक खाते हैं आप उतना नमक इसमें डाल दीजिएगा और इसे हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स। अब हम इसे जो हमारे जो mushrooms हैं ना, इसको हमें पीसेस में कट कर लेना है। यदि ज़्यादा छोटे mushroom है तो मत कट करिएगा। और ये मेरे बटन mushroom है, यानी दो, यानी हाफ़ करने के बाद ये ठीक लग रहे हैं तो मैंने इतने बड़े से कट किया है। यदि आपके mushroom ज़्यादा बड़े हैं तो आप इसे ज़्यादा पीसेस में भी कट सकते हैं, यानी चार पीसेस में आप इसे काट सकते हैं। तो इस तरीके से हमने mushroom कर लिए हैं कट, और इस mushroom को हम अपने ग्रेवी में ऐड कर देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप देख सकते हैं हमारी जो ग्रेवी है ना, बिल्कुल जो हम ढाबा में या रेस्टोरेंट में खाते हैं ना, बिल्कुल वैसी ही बनी है। तो हमने बेसन के वजह से इसकी ग्रेवी इतनी बढ़िया आई है। तो चलिए अब हम इसे पाँच मिनट कवर करके कुक कर लेते हैं। तो पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हैं सारा जो ऑयल है ना ऊपर आ गया, यानी ये हमारा बढ़िया से रेसिपी बनके तैयार हो गई है। अब हमने इसमें डाल दिया है बारीक कटा हुआ धनिया और इसे भी अच्छे से हम इसमें मिक्स कर लेंगे और ये हमारी लाजवाब सी रेसिपी हो गई है बिल्कुल तैयार। तो चलिए गैस का फ्लेम हम कर लेते हैं बंद और मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कितनी बढ़िया सी हमारी रेसिपी बनके तैयार हुई है। जो लोग mushroom नहीं खाते हैं ना, वो भी खाना शुरू कर देंगे। तो ये आप देख सकते हैं हमारी जो ये रेसिपी है वो कितनी बढ़िया सी बनी है। जैसे हम ढाबा या रेस्टोरेंट में खाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही, लेकिन इसका टेस्ट जो है ना उनसे भी बहुत ही अच्छा है। इसे आप घर पे ट्राई ज़रूर करिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी आप कहाँ से, यानी किस शहर से, किस सिटी से आप देख रहे हैं या किस गांव से देख रहे हैं, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.